वस्तुओं के लिए कौन से जिले प्रसिद्ध हैं? तो आपको इनमें से बताना है कि चमड़े के लिए कौन से जिले प्रसिद्ध हैं, बताइए। सोनभद्र और इलाहाबाद, जौनपुर और रामनगर, मुरादाबाद और लखनऊ, आगरा और कानपुर। तो इसका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा आगरा और कानपुर। लेदर के लिए प्रसिद्ध जिले कौन है? आगरा और कानपुर, आगरा और कानपुर। नेक्स्ट है, जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था? मोहम्मद शाह, मुबारक शाह, हुसैन शाह, इब्राहिम शाह कौन था? तो जौनपुर राज्य का अंतिम शासक आप बता पाएंगे हुसैन शाह सरकी। कौन था? हुसैन शाह, हुसैन शाह। और जौनपुर को सिराजे हिंद भी कहा जाता था, भारत का सिराज भी कहा जाता था, सिराजे हिंद। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है? कौन सा सबसे पुराना विश्वविद्यालय बताइए। अली अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, बनारस यूनिवर्सिटी, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ, इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय। सबसे प्राचीन कौन सा है? तो इसका आंसर है इलाहाबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय है यूपी का, अट्ठारह सौ सत्तासी में बना था। इलाहाबाद विश्वविद्यालय सबसे प्राचीन है, इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय। नेक्स्ट है, नैमिषारण्य तीर्थ किस जनपद में है? उज्जैन, सीतापुर, मथुरा, जबलपुर। तो नैमिषारण्य आप सब जानते हैं उत्तर प्रदेश के सीतापुर में स्थित है। नैमिषारण्य बहुत प्रसिद्ध है, सत्तर हजार ऋषि मुनियों की तीर्थ स्थल मानी जाती है, सत्तर हजार से अधिक ऋषि मुनियों की। और यहीं पर दधीच ऋषि ने अपने देहदान भी किया था। ललिता देवी का प्रसिद्ध मंदिर है, जरूर जाइए एक बार, नैमिषारण्य तीर्थ स्थान सीतापुर में स्थित है। नेक्स्ट है, उत्तर मध्य railway, north central railway zone का मुख्यालय कहाँ पर है? उत्तर मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ पर है? गोरखपुर, वाराणसी, लखनऊ, इलाहाबाद। तो कहाँ पर है उत्तर मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय? इलाहाबाद में, जिसे अब प्रयागराज कहते हैं। अब क्या कहते हैं? अब क्या कहते हैं? प्रयागराज, प्रयागराज है ना, प्रयागराज। उत्तर मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ पर है? प्रयागराज में। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में नकटैया मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है? उत्तर प्रदेश में नकटैया मेला कहाँ लगता है? लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी, सहारनपुर। तो नकटैया मेला आप सब जानते हैं यूपी के किस जिले में भरता है? वाराणसी में। कहाँ पर? वाराणसी में लगता है, बनारस में, बनारस में। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय कहाँ स्थित है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय स्थित है किस जिले में? रामपुर में। कहाँ पर? रामपुर, यूपी के रामपुर जिले में, रामपुर। तो इस प्रकार इन क्वेश्चंस को सुनते रहिए, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। इन सबको करने के बाद आपको यूपी के लिए किसी अन्य बुक की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यूपी के लिए चाहे यूपी आरओ हो, यूपी PCS हो, यूपी संबंधित कोई भी एग्जाम हो, पैट हो, ट्रिपल एस सी हो, उन सभी एग्जाम्स के लिए रामबाण सीरीज चल रही, उत्तर प्रदेश स्पेशल सीरीज जारी है। लगभग ढाई सौ के आसपास क्वेश्चन करा दिए जाएंगे, फिर आपको क्वेश्चन और कहीं से आवश्यकता नहीं मिली। चलिए अगला क्वेश्चन, भारत कला भवन कहाँ स्थित है? भारत कला भवन कहाँ पर है? लखनऊ, प्रयागराज, बनारस, आगरा। कहाँ पर है भारत कला भवन बताइए?
आप सब जानते हैं भारत कला भवन बनारस वाराणसी में स्थित। कहाँ पर स्थित? वाराणसी में, बनारस में। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गेहूं वीट का सबसे बड़ा उत्पादक, गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है? बिहार, हरियाणा, पंजाब, यूपी। तो सर्वाधिक गेहूं कहाँ पर होता है? यूपी में होता है, आप सब जानते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। यूपी गेहूं गन्ना में नंबर एक है, गेहूं नंबर एक उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का मलिहाबाद प्रसिद्ध है पीला खरबूजा, मलिहाबादी बिरयानी, सूती चिकन, दशहरी आम। तो आप सब जानते हैं मलिहाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है, नाम लेते ही आप समझ गए, मलिहाबादी आम दशहरी आम के लिए फेमस है। किसके लिए? दशहरी आम के लिए मलिहाबाद। अगला, पंद्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस जनवरी दो हज़ार उन्नीस में किस शहर में आयोजित हुआ था? तो आप सब जानते हैं कहाँ पर हुआ था, ये बनारस में हुआ था, वाराणसी में हुआ था। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित नदियों में से कौन सी पर्यावरण प्रदूषण के कारण जैविक आपदा घोषित हो गई है? बायोलॉजिकल है ना, आपका जो जैविक मरुस्थल की तरह हो गई है, एक महामारी एपिडेमिक हो गई, बायोलॉजिकल पेंडेमिक घोषित कर दी गई। यमुना, सई, गोमती, तमसा। तो कौन सी हो गई है बताइए इसका आंसर? यमुना। कौन आंसर हो गया इसका? यमुना। हालांकि यमुना और गोमती दोनों ही जैविक आपदा हो गई हैं, लेकिन यमुना कुछ ज़्यादा मात्रा में, तो एक ऑप्शन चूंकि चुनना है इसलिए यमुना, नहीं तो यमुना और गोमती दोनों को। वाराणसी को निम्नलिखित में किसने अपनी द्वितीय राजधानी बनाया था? अजातशत्रु, कालाशोक, महापद्मनंद, शिशुनाग। बताइए किसने बनाया था? वाराणसी को निम्नलिखित में किस शासक ने अपनी द्वितीय राजधानी बनाया था? अजातशत्रु, कालाशोक, महापद्मनंद, शिशुनाग। तो इसका आंसर हो जाएगा कालाशोक। किसने बनाया था? कालाशोक, कालाशोक। नेक्स्ट है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था? वाराणसी, प्रयागराज, कानपुर, गोरखपुर। तो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ का जन्म वाराणसी में हुआ था। कहाँ हुआ था? वाराणसी में, बनारस में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस प्रदेश को बौद्ध धर्म का पालना कहा जाता है? तो बौद्ध धर्म का पालना कहते हैं उत्तर प्रदेश को। किसे कहते हैं? उत्तर प्रदेश को। A answer UP, UP. Next है, टोपरा, सहारनपुर तथा मेरठ के अशोक स्तंभ लेखों को दिल्ली कौन लाया? अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह, मोहम्मद गोरी, सिकंदर लोधी। टोपरा सहारनपुर में तथा मेरठ के अशोक स्तंभ लेखों को दिल्ली में कौन लाया? आप सब जानते हैं फिरोज शाह तुगलक। तो बी आंसर हो जाएगा इसका फिरोज शाह। कौन लाया? फिरोज शाह। नेक्स्ट है, मोहम्मद गजनवी ने कन्नौज पर कब आक्रमण किया था? मोहम्मद गजनवी ने कन्नौज पर कब आक्रमण किया? सोलह सत्रह में, अठारह उन्नीस में, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस में। तो आप सब जानते हैं कब किया। इसका आंसर एक हज़ार अट्ठारह और उन्नीस में, अठारह उन्नीस में। नेक्स्ट है, प्रदेश के मेरठ नगर में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का प्रारंभ कब हुआ? दस अप्रैल 1857, सत्रह जून 1857, दस मई 1857, बीस मई 1857। तो कब हुआ?
मेरठ से कब विद्रोह प्रारंभ हुआ आप सब जानते हैं, 10 मई अट्ठारह सत्तावन को। 10 मई अठारह सत्तावन को मेरठ से प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, first Indian war of independence start हुआ 10 मई 1857 को। गोरखपुर के समीप स्थित चौरी चौरा कांड कब हुआ था? 4 फरवरी, 10 अप्रैल, 5 फरवरी, 27 फरवरी। तो आप सब जानते हैं 4 फरवरी 1922 को, 4 फरवरी 1922 को, और इसी वजह से महात्मा गांधी ने फिर असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। 1857 के स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली है आगरा, झांसी, वाराणसी, वृंदावन। महारानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ पर हुआ था इनमें से? तो आप सब जानते हैं कहाँ पर हुआ था, वाराणसी में। वाराणसी के मणिकर्णिका घाट पर, इसीलिए मणिकर्णिका उनका नाम भी था। वाराणसी में हुआ था। उनका पालन पोषण बनारस में नहीं हुआ, पालन पोषण हुआ था, जन्म बनारस में हुआ, पालन पोषण कानपुर बिठूर में हुआ और शादी उनकी झांसी में हुई थी। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए, क्योंकि लगातार बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो रहे हैं आपके लिए। चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ में कहाँ शहीद हुए? कानपुर, प्रयागराज, लखनऊ, सहारनपुर। कहाँ पर शहीद हुए थे? तो आप सब जानते हैं प्रयागराज में, इलाहाबाद में प्रयागराज में शहीद हुए थे। अल्फ्रेड पार्क, जिसे आज चंद्रशेखर आजाद पार्क नाम से जानते हैं। बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए सर्वाधिक उपयुक्त फसल चक्र है ज्वार, अरहर, धान, ज्वार, अरहर, धान, मसूर, मक्का, आलू, धान, मटर, मुंडवा। तो कौन सा सबसे सही फसल चक्र है बुंदेलखंड के लिए? तो ज्वार और अरहर, 57 का ए, ज्वार और अरहर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में किस जिले की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श नहीं करती है? बलरामपुर, पीलीभीत, बस्ती, श्रावस्ती। तो कौन सा जिला इसमें अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं बनाता है? बस्ती नहीं बनाता। यूपी के 7 जिले लगते हैं नेपाल से, उनमें से बलरामपुर भी लगता है, पीलीभीत भी लगता है, श्रावस्ती भी, बस्ती नेपाल से नहीं लगता है, याद रखिए। वर्षा के वितरण के आधार पर उत्तर प्रदेश को कितने जलवायु विभागों में विभाजित किया गया है? वर्षा के वितरण के आधार पर 3 4 2 5, 3 4 2 5, क्या आंसर होगा इसका? इसका आंसर है 2, 59 का 2, दो भागों में विभाजित किया गया है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? ललितपुर, झांसी, बांदा, मथुरा। मिनिमम रेनफॉल किस डिस्ट्रिक्ट में होती है? तो आप बता पाएंगे कहां पर होती है? मथुरा में। मथुरा सबसे कम वर्षा यूपी के मथुरा जनपद में होती है। नेक्स्ट है, जनगणना 2011 के अनुसार राज्य में 10 लाख ही नगरों की संख्या कितनी है? 5, 10, 7, 11। तो आप सब जानते हैं कितने नगर ऐसे हैं जिनकी पॉपुलेशन 10 लाख से ऊपर है यूपी के। 2011 के अनुसार वो 7 है। कौन है? 7 है। उनको याद करना, मैंने बताया था आपको कैसे याद करना है। कबाल प्लस एमजी, कब्बाली गई है ना, तो के फॉर कानपुर, आगरा, बनारस, इलाहाबाद की जगह प्रयागराज, इलाहाबाद, लखनऊ, मेरठ, गाजियाबाद, कितने हो गए? तीन दो पाँच दो सात, ये सात महानगर हैं जो दस लाख से अधिक जनसंख्या से ऊपर हैं। तो ये सिक्सटी वन आप याद कर लेंगे कबाल प्लस एम जी करके। नेक्स्ट है 2011 के अनुसार राज्य में महिला आबादी कुल आबादी का लगभग कितना प्रतिशत है? कुल आबादी का महिला आबादी कितने प्रतिशत है? Forty eight, fifty, forty five, fifty one, तो लगभग फोर्टी एट परसेंट है। कितना है? फोर्टी एट, अड़तालीस परसेंट महिलाएं हैं, अड़तालीस दशमलव कुछ है, तो अड़तालीस परसेंट है। कितनी है? अड़तालीस। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? इसमें इलाहाबाद, महोबा, सहारनपुर, देवरिया। तो आप सब जानते हैं सबसे कम पॉपुलेशन किस जिले की है? महोबा की है। किसकी है? महोबा की। उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या नगर किस नदी किनारे स्थित है? गंगा, सरयू, यमुना, गोमती। तो अयोध्या जो है वो आप सब जानते हैं किसके किनारे बसा हुआ है? सरयू, सरयू तट पर। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदी गंगा नदी किन नदियों के मिलने से बनी है? तो आप सब जानते हैं गंगा किन नदियों के मिलने से बनी है। देववाहिनी, भागीरथी, अलकनंदा, भागीरथी, भागीरथी मंदाकिनी, भागीरथी गंगोत्री किससे मिलकर बनी है? तो आप सब कर पाएंगे अलकनंदा और भागीरथी। बी आंसर है। ये देवप्रयाग एक स्थान है उत्तराखंड, देवप्रयाग से गंगा कहलाती। कहाँ से? देवप्रयाग से। देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है, जबकि रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम होता है। तो देवप्रयाग से गंगा कहलाती, देवप्रयाग में अलकनंदा प्लस भागीरथी। फुलहर झील भारत के किस राज्य में है? एमपी, बिहार, उत्तराखंड, यूपी। तो फुलहर झील जो स्थित है वो आप सब जानते हैं कहाँ पर है? यूपी में, यूपी के पीलीभीत जनपद में है। यूपी के पीलीभीत जनपद फुलहर झील है, उसे एक गोमत झील कहते हैं। और यहीं से आपकी गोमती नदी का ओरिजिन भी होता है, गोमती नदी का ओरिजिन भी होता है, गोमत झील कहते हैं उसको। उत्तर प्रदेश में बहने वाली गोमती नदी किस स्थान पर गंगा से मिलती है? किस स्थान पर गंगा से मिलती है? किस स्थान पर गंगा से मिलती है? तो आप बता पाएंगे गाजीपुर, प्रयाग, कन्नौज, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा, आप सब बता सकते हैं कहाँ से मिलती है? गाजीपुर से। किससे? गाजीपुर में कैथी के पास मिलती है गंगा से, गाजीपुर। अति लोकप्रिय धार्मिक पत्रिका कल्याण कहाँ से प्रकाशित होती है? मथुरा, गोरखपुर, ऋषिकेश, वाराणसी। तो कहाँ से होती है कल्याण पत्रिका? गोरखपुर से। कहाँ से? गोरखपुर से, गोरखपुर। चलिए एक दो क्वेश्चन और कर लेते हैं। विद्यावाहिनी परियोजना निम्न में से किस पे बल देती है? कंप्यूटर, मूल्य, पर्यावरण, कौशल विकास पर किस पर? तो विद्यावाहिनी जो शिक्षा थी वो कंप्यूटर शिक्षा पर बल देती है। उर्दू को राज्य की द्वितीय भाषा के रूप में कब स्वीकार किया गया? किस ईयर में स्वीकार किया गया? उन्नीस सौ उन्यासी, इकसठ, नवासी और उनहत्तर में। कब स्वीकार किया गया सेकंड ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में? नाइनटीन एटी नाइन, उन्नीस सौ नवासी में। सैंतालीस से हिंदी, नवासी से उर्दू, यानी कि दो ऑफिशियल लैंग्वेज है हिंदी और उर्दू। उन्नीस सौ नवासी से उर्दू को द्वितीय ऑफिशियल लैंग्वेज पर स्वीकार किया गया राज्य की। तो ये आपके अन्य महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो गए। इसी तरह आप लगातार जुड़े रहिए, चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहिए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन की सीरीज कर रहे हैं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।